और इसी के साथ चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां आपको बता दें कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत केंद्र सरकार ने दो हज़ार बाईस में उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम की शुरुआत की है। इस कार्यक्रम का मकसद देश में पूर्ण साक्षरता के लक्ष्य को हासिल करना है। उल्लास कार्यक्रम ने देश में साक्षरता की मुहिम छेड़ी है और अब तक डेढ़ करोड़ से ज्यादा लोगों को इसका लाभ भी मिला है। पंद्रह साल से ऊपर के वयस्क जो औपचारिक स्कूली शिक्षा से वंचित रह चुके हैं, उन्हें इस कार्यक्रम के जरिए साक्षर बनाया जा रहा है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
कल्पना कीजिए एक ऐसा भारत जहां हर इंसान अपने सपने को साकार करने के लिए पढ़ लिख सके और जहां ज्ञान की रोशनी की चमक से हर चेहरा चमके। ये अब संभव हो रहा है उल्लास की वजह से। उल्लास यानी नव भारत साक्षरता कार्यक्रम, जिसकी शुरुआत केंद्र सरकार ने दो हज़ार बाईस में की। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत शुरू किए गए इस कार्यक्रम का लक्ष्य देश में पूर्ण साक्षरता के लक्ष्य को हासिल करना है। उल्लास केवल एक योजना नहीं बल्कि एक जन आंदोलन है, एक ऐसा आंदोलन जो लाखों लोगों के जीवन को बदल रहा है। पंद्रह साल से ऊपर के लोग जो किसी वजह से औपचारिक स्कूली शिक्षा से वंचित रह गए, वो उल्लास के माध्यम से पढ़ना लिखना सीख रहे हैं।
प्रधानमंत्री जी की इस उल्लास जो उन्होंने चलाई है ये मुहिम, ये बहुत अच्छी चलाई है। हमारे जैसे जो अनपढ़ लोग हैं उनको शिक्षित बनाया उन्होंने, हमको इस लायक बनाया कि आज हम लिख भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। इसके लिए मैं प्रधानमंत्री जी का बहुत तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ।
मैं पढ़ना लिखना नहीं जानती थी, अब मेरे को पढ़ना लिखना आ गया है। मेरे को मोबाइल भी पहले पढ़ा नहीं जाता था मोबाइल से, या बस का नंबर वगैरह जो लिखा होता है बस में, वो सब मेरे को पढ़ना आ गया है।
जन जन साक्षर के मिशन के साथ उल्लास कार्यक्रम को वर्ष दो हज़ार बाईस से दो हज़ार सत्ताईस के दौरान लागू किया जा रहा है। ये कार्यक्रम गैर साक्षर लोगों को मूलभूत साक्षरता मुहैया कराने के साथ साथ उन्हें वित्तीय और डिजिटल साक्षरता जैसे जरूरी जीवन कौशल से भी परिचित कराता है। कार्यक्रम के तहत वर्ष दो हज़ार बाईस से दो हज़ार सत्ताईस के दौरान पाँच करोड़ यानी हर साल एक करोड़ लोगों को मूलभूत साक्षरता मुहैया कराने का लक्ष्य रखा गया है। केंद्र प्रायोजित उल्लास कार्यक्रम का अनुमानित परिव्यय करीब एक हजार अड़तीस करोड़ रुपए है। उल्लास यानी नव भारत साक्षरता कार्यक्रम ने देश भर में साक्षरता की मुहिम छेड़ी है। कार्यक्रम के जरिए अब तक डेढ़ करोड़ से अधिक लोग साक्षरता की ओर कदम बढ़ा चुके हैं। साथ ही सैंतीस लाख से अधिक स्वयंसेवी शिक्षक भी अब तक इससे जुड़ चुके हैं। उल्लास ने गैर साक्षर लोगों को न सिर्फ पढ़ने लिखने का मौका दिया है, बल्कि उनका आत्मसम्मान और आत्मविश्वास भी बढ़ाया है। Nishant Saurabh, D D news, Delhi.